ओडी, लेंबरगिनी, बेंटले, पोर्शे, डुकाटी, स्कॉडा, सियेट, ये सारी ब्रांट्स एक ही कंपनी की है, फोक्सवेगन, लेकिन इस कंपनी का पास्ट काफी कॉंट्रोवर्शल रहा है, 1930s में जर्मनी में कार एक लग्श्री थी, लेकिन अडॉल्फ हिटलर, जी ह ये ही अडॉल्फ हिटलर, चाहते थे के हर जर्मन के पास कार हो, उनके ओर्डर्स पर नाजजी लेबर फोर्स ने एक कंपनी बनाई, वोक्सवेगन, जिसका जर्मन मीनिंग होता है, पीपल्स कार, और डिजाइन की जिम्मेदारी सौपी गई, फर्डिनांड पोर्शे को, ये पॉलेटिकल विल और टेकनिकल स्किल की ऐसी जुगलबंदी थी, जो उस समय इतने बड़े प्रोजेक्ट को एक्जीक्यूट करने के लिए बहुत जुरूरी थी, 1938 में कंपनी पहली कार बीटल्स लॉंच करी, जो आपने बहुत सारी हॉलिवूड मूवीज में भी और दुनिया में बिखने वाली हर 10 कार में से एक कार इसी कंपनी के होती है। वैसे पॉलेटिकल विल और टेकनिकल एक्सपर्टीज के कॉम्बो से इंडिया ने भी एक कार बनाई थी, अगर पता है तो इस वीडियो को लाइक करते जाना।